तो हमें एक टीवी को कम से कम इतनी दूरी से देखना चाहिए कि जहां पर हमारी आंखें टीवी के पैनल पर लगे हुए पिक्सल को डिफ्रेंशिएट ना कर पाए। अगर आप एक एचडी, फुल एचडी या 4K तीनों में से अलग अलग टाइप का टीवी परचेस कर रहे हैं तो तीनों के लिए क्राइटेरिया अलग अलग है। हेलो दोस्तों, आपके अपने चैनल Gadgets Munch पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी आप एक टीवी परचेस करने का प्लान बनाते हैं तो आपके मन में काफ़ी सारी चीज़ें चलती हैं। उनमें से एक होता है कि स्क्रीन साइज़ क्या होना चाहिए आपके टीवी का। आपके रूम के हिसाब से आप जो टीवी परचेस कर रहे हैं उसका बिल्कुल आइडियल स्क्रीन साइज़ क्या होना चाहिए ताकि आपको उसका बेटर एक्सपीरियंस मिल सके। तो आज के वीडियो में हम थोड़ा सा इसी के बारे में बात करेंगे कि आप कैसे पता करेंगे कि आपके रूम के लिए एक परफेक्ट साइज़ का टीवी कौन सा होना चाहिए, कितने साइज़ का टीवी आपको लेना चाहिए। और गलती से अगर आप अपने रूम के लिए एक बहुत ज़्यादा छोटा या एक बहुत बड़ा टीवी ले लेते हैं तो उसके क्या प्रोज और कॉन्स हो सकते हैं, उसके आपको क्या-क्या नुकसान और क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं, उसी के बारे में हम बात करेंगे। तो फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको यहाँ पर ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस देखने को मिलते रहें। शुरू करते हैं बातचीत को। दोस्तों, अगर आप एक टीवी परचेस करते हैं तो आपके पास में दो ऑप्शन होते हैं। या तो आप किसी ऑफलाइन मार्केट में जाकर के किसी बड़े शोरूम से जाकर के टीवी को परचेस करें, या आपके पास में एक और ऑप्शन होता है कि आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट जैसे वेबसाइट से जाकर के टीवी परचेस करें। अब जब आप अमेजन या फ्लिपकार्ट पर जाकर के टीवी सर्च करते हैं तो आपको वहां पर सारे ही टीवी एक ही जैसे दिखाई देते हैं फोटो में, चाहे वो 32 इंच का टीवी हो या 65 इंच का टीवी हो, आपको फोटो के अंदर एक ही जैसा वो दिखाई देता है। तो उसे देख करके आप ये आइडिया नहीं लगा सकते कि आखिर में ये टीवी कितना बड़ा होगा। लेकिन दोस्तों, वहीं अगर आप जाते हैं एक ऑफलाइन मार्केट में और वहां पर एक शोरूम पर जाकर के देखते हैं तो वहां पर आपको काफ़ी सारे अलग-अलग साइज के टीवी डिस्प्ले में लगे हुए देखने को मिलते हैं। अब वहां पर दोस्तों जब आप उस टीवी को देखते हैं तो वो टीवी आपको बहुत ज़्यादा छोटा लगता है, क्योंकि जिस शोरूम में आप खड़े हैं उस शोरूम का हॉल का साइज़ काफ़ी बड़ा है, वो 500 स्क्वायर फीट या 1000 स्क्वायर फीट का भी हो सकता है। तो उस 1000 स्क्वायर फीट के बड़े रूम में कई सारे टीवी डिस्प्ले पर लगे हुए हैं, तो वहां पर अगर एक 65 इंच का टीवी भी है तो आप उसे देख करके ये अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगे कि आपके रूम में जहां आप उस टीवी को प्लेस करना चाहते हैं वहां पर उसकी साइज़ कैसी रहेगी, उस रूम के हिसाब से उसकी साइज़ परफेक्ट है या नहीं है। और जब आप शोरूम के अंदर खड़े होते हैं तो शोरूम के अंदर जो टीवी को डिस्प्ले किया गया है वहां पर एक बड़ा टीवी भी आपको ऐसा लगता है कि ये टीवी बहुत ज़्यादा छोटा है, और आप उस टीवी को बाय करके ले आते हैं। लेकिन जब अपने लिविंग रूम में आप उसे प्लेस करते हैं तो आपको लगता है कि यार बहुत ही बड़ा टीवी परचेस कर लिया, इस रूम के हिसाब से इतना बड़ा टीवी नहीं होना चाहिए था। अब अगर आप एक ज़रूरत से ज़्यादा छोटा टीवी या ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा टीवी परचेस करके ले आए हैं तो इसके नुकसान या फायदे क्या-क्या हो सकते हैं, इसके बारे में बात करें। फायदा तो दोस्तों अगर डेफिनेटली आप एक परफेक्ट साइज का टीवी नहीं लाए तो फायदा तो कुछ भी नहीं है, नुकसान क्या-क्या हो सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों अगर आपका लिविंग रूम बहुत ही छोटा है और आपने वहां पर बहुत ही बड़ा टीवी लगा दिया तो दिक्कत ये होगी कि आपको अपने टीवी पर जितनी आइडियल डिस्टेंस पर बैठना चाहिए आप उससे ज़्यादा पास बैठ करके टीवी को देखेंगे। और टीवी अगर बहुत ज़्यादा बड़ा है तो फिर आपको इधर उधर देख करके पूरे टीवी को कवर करना पड़ेगा, यानी कि अपनी गर्दन को बार बार हिलाना पड़ेगा, आंखों को भी बहुत ज़्यादा मूवमेंट देनी पड़ेगी, तब आप पूरे टीवी को देख पाएंगे।
साथ ही दोस्तों यहाँ पर टीवी बहुत ज़्यादा पास होने से आपके आंखों पर भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेच पड़ेगा और उससे आपको आंखों में इरिटेशन हो सकती है। अब बहुत ज़्यादा पास बैठ करके टीवी देखने से आंखें खराब होती है ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन आपको आंखों के अंदर इरिटेशन हो सकती है। साथ ही दोस्तों अगर आप टीवी को बहुत ही पास से बैठ करके देखते हैं तो आपको पिक्चर क्वालिटी कुछ ऐसी दिखाई देती है। टीवी के आपको एक एक इंडिविजुअल पिक्सल्स दिखाई देने लग जाते हैं और ऐसे में जो आपको एक्चुअल एक्सपीरियंस मिलना चाहिए था टीवी का वो आपको नहीं मिल पाता। अब दूसरे केस में हम बात करें दोस्तों, अगर आप अपने रूम के लिए बहुत ही छोटा टीवी लेकर के आ गए हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको दिक्कत ये होगी कि रूम बड़ा है तो आप काफ़ी डिस्टेंस पर बैठ करके टीवी देखेंगे और टीवी काफ़ी छोटा है तो इस वजह से आपको टीवी अच्छे से दिख नहीं पाएगा। नीचे जो छोटे छोटे स्कोर्स या न्यूज़ लिखी हुई है आप उन्हें पढ़ नहीं पाएंगे, यानी कि अपनी टीवी को आप अच्छी तरह से इंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा टीवी भी अच्छा नहीं है और ज़्यादा छोटा टीवी भी अच्छा नहीं है। तो दोस्तों ये तो सारी बातें हो गई। अब दोस्तों हम कैसे पता करें कि हमारे जो लिविंग रूम है या हम जहां भी टीवी को प्लेस करना चाहते हैं उस स्थान के लिए कितना बड़ा टीवी हमारे लिए सबसे परफेक्ट होगा, ये कैसे पता किया जाए। तो आज की वीडियो में हम इसके बारे में भी थोड़ी सी बात करते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान रखना होगा डिस्टेंस का, कि आप जहां पर बैठ करके टीवी को देखेंगे वहां से आपका टीवी कितने डिस्टेंस पर लगा हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पर इसका कोई स्पेसिफिक या सर्टिफाइड क्राइटेरिया नहीं है कि आपको टीवी को इतने ही दूर से बैठ करके देखना है। कुछ ब्रांड दोस्तों अपने टीवी के स्पेसिफिकेशंस में लिखते हैं कि इस टीवी को देखने के लिए आइडियल डिस्टेंस इतना होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो सभी ब्रांड के आपको अलग अलग देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको शॉर्टकट तरीका बताता हूँ, उससे आपको ये अंदाजा हो जाएगा कि आपको टीवी कितने दूर बैठ करके देखना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले तो ये देखना होगा कि आप कौन से रेजोल्यूशन का टीवी परचेस कर रहे हैं। अगर आप एक एच डी, फुल एच डी या फोर के तीनों में से अलग अलग टाइप का टीवी परचेस कर रहे हैं तो तीनों के लिए क्राइटेरिया अलग अलग है। पहले हम बात करते हैं फोर के टीवी के बारे में। अगर आप एक 43 इंच का 4K TV purchase कर रहे हैं, इससे 4K TV generally बड़े ही होते हैं, लेकिन 43 इंच से छोटे टीवी आपको बहुत ही कम देखने को मिलते हैं या मेरे हिसाब से देखने को मिलते ही नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप एक 4K TV purchase करके लाए हैं और वो 43 इंच का है तो यहाँ पर आपके टीवी की जो साइज़ है उसमें आपको 1.5 से इंटू कर देना है और यहाँ पर आएगा 65 और उसको आप फीट में कन्वर्ट करेंगे तो यह आएगा करीब साढ़े पाँच फीट के आसपास। यानी कि अगर आप 43 इंच का 4K TV देख रहे हैं तो उसको आपको कम से कम साढ़े पाँच फीट की दूरी से देखना है, तभी आप उसका अच्छे से मजा ले पाएंगे। ऐसे ही दोस्तों अगर ये 4K TV 55 inch का है तो इसको आप 1.5 से इंटू करेंगे तो यहाँ पर आएगा 82 इंच और इसको आप 12 से डिवाइड कर देंगे तो अप्रोक्सीमेट आपको 7 फीट दूर बैठ करके आपके टीवी को देखना है। अब बात करते हैं फुल एच डी टीवी की। फुल एच डी रिजोल्यूशन वाले टीवी में आइडियल डिस्टेंस क्या होनी चाहिए। यहाँ पर हम 4K TV के केस में 1.5 से इंटू कर रहे थे और आपको फुल एच डी टीवी के केस में 2 से इंटू करना है। जैसे कि 43 इंच का आपके पास में एक फुल एच डी टीवी है तो उसको आप 2 से इंटू करेंगे तो यहाँ पर आएगा 86 और इसको आप फीट में कन्वर्ट करेंगे तो यह आएगा लगभग 7 फीट के अराउंड। मतलब आप 43 इंच के एक फुल एच डी रिजोल्यूशन वाले टीवी को कम से कम 7 फीट की दूरी पर बैठकर देखेंगे तो आपको यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलेगी। इसी तरह से अगर आप एक एच डी टीवी परचेस कर रहे हैं, अगर आप एच डी टीवी परचेस करते हैं तो यहाँ पर आपके पास में ऑप्शन एक ही है केवल 32 इंच का टीवी ही आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर एचडी टीवी के केस में आपको 3 से इंटू करना है, तो अगर आप 32 को 3 से इंटू करेंगे तो आपके पास में यहाँ पर आएगा अराउंड 96 इंच। और यहाँ पर आप 96 को फीट में कन्वर्ट करेंगे तो यह आएगा करीब 8 फीट के अराउंड। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों कि एचडी टीवी जो होती है उसके अंदर आपको पिक्सल्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं और इस वजह से क्या होगा कि पिक्सल्स थोड़े से दूर दूर होंगे। अगर आप उस टीवी को बहुत ही पास से देखेंगे तो आपको वहां पर पिक्सल्स अच्छे से दिख जाएंगे और अगर आप पिक्सल को अच्छे से देख पाएंगे तो फिर आपको वहां पर Picture क्वालिटी थोड़ी सी ब्लर देखने को मिलेगी और वहां पर आपको पिक्सल क्लियरली विजिबल हो जाएंगे। तो हमें एक टीवी को कम से कम इतनी दूरी से देखना चाहिए कि जहां पर हमारी आंखें टीवी के पैनल पर लगे हुए पिक्सल को डिफ्रेंशिएट ना कर पाए। आपको कभी भी ऐसा ना लगे कि हाँ मुझे टीवी के अंदर जो पिक्सल्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं। और अगर आप इस तरह से टीवी को देखेंगे तो आपकी आंखें टीवी के पिक्सल्स डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएगी और आपको ओवरऑल एक अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। तो अब दोस्तों अपने रूम के लिए आपको एक परफेक्ट साइज का टीवी निकालने के लिए इस ट्रिक को यूज करना होगा। अब सबसे पहले आपको यहाँ पर यह देखना होगा कि आप जहां पर बैठ करके टीवी देखेंगे या आपका सोफा जहां लगा हुआ है या बेड जहां लगा हुआ है, वहां से आप जहां पर टीवी को प्लेस करना चाहते हैं उसकी बीच की डिस्टेंस कितनी है और उस हिसाब से वहां पर आप उसको डिवाइड करके और अपने टीवी का साइज निकालेंगे। अब यहाँ पर आपको एक चीज का और ध्यान रखना है कि जहां पर आप बैठ करके टीवी देखने वाले हैं उस हाइट से सामने जो आप टीवी प्लेस कर रहे हैं वो आपकी आई लेवल पर होना चाहिए, यानी कि टीवी का जो सेंट्रल पोर्शन है वो आपकी आंखों के लेवल पर होना चाहिए, तभी आपको वहां पर परफेक्ट कलर दिखेंगे। क्योंकि दोस्तों मैक्सिमम टीवी में आपको वीए पैनल्स देखने को मिलते हैं और वीए पैनल्स को अगर आप थोड़ा सा साइड से देखते हैं तो वहां पर कलर फेड होने लग जाते हैं, थोड़ी सी कलर के अंदर वहां पर ब्लरनेस आने लग जाता है, जिससे आपको कलर जो जैसा परफेक्ट कलर है वैसा नहीं दिख पाता है। तो आपको टीवी का प्रॉपर एक्सपीरियंस लेने के लिए टीवी को अपनी आई लेवल पर सेट करना चाहिए। तो उम्मीद है आपको पता लग गया होगा कि आपके लिविंग रूम के लिए परफेक्ट साइज का टीवी कौन सा होना चाहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ में और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।